अनंतरम अरिम विद्या दरिसेविनमेव च अरेर नंतरम मित्रम उदासीनम तयोः परम। मनुस्मृति का यह श्लोक सातवें अध्याय श्लोक संख्या 158। आप सभी को पता है कि हम आजकल मनुस्मृति स्वाध्याय कर रहे हैं और इस श्लोक के माध्यम से मनु महाराज कह रहे थे कि जो हमारी राज्य की सीमावर्ती जो राज्य होते हैं वो हमारे शत्रु होते हैं, लेकिन उससे परे के जो राज्य हैं वो हमारे मित्र होते हैं। जैसे कि पाकिस्तान हमारा शत्रु है, लेकिन उससे जो दूसरी तरफ का राज्य है अर्थात अफगानिस्तान, वो हमारा मित्र है। जिस प्रकार से हमारी सीमा से सटा हुआ चीन वो हमारा दुश्मन है, लेकिन उसकी सीमा से परे का ताइवान, उसकी सीमा से दूसरे छोर पर रहने वाला हांगकांग, ये हमारे मित्र हैं। मनु महाराज बहुत स्पष्ट तरीके से जो हमारी देश विदेश की नीति है उसको समझाते हैं और आज हम डिटेल में बात करेंगे हांगकांग के बारे में और ताइवान के बारे में और बताएंगे आपको कि भारत के अंदर जो कुछ चल रहा है, अंदर बैठे शत्रु और बाहर बैठे मित्र किस प्रकार से इस होने वाले संभावित युद्ध में हमारे साथ हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, अच्छी लगे तो सबके साथ में शेयर अवश्य कीजिएगा। हमने देखा कि किस प्रकार से the wire भारत के ऊपर ये आरोप लगा रहा है। राहुल गांधी खुल करके भारत सरकार के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है। किस प्रकार से हमारा जो पूरा बिकाऊ मीडिया तंत्र है उसने भारत की जड़ें खोदनी शुरू कर दी हैं। लेकिन इसके विपरीत अमेरिका ने भारत के साथ में पूरी तरीके से सहयोग करने का अपना वादा दे दिया है। साथ ही साथ इजराइल ने भी इस वादे को दोहराया है। साथ ही साथ दूसरी सीमा की तरफ बैठे हुए ताइवान और हांगकांग ने भी भारत से इस विषय में सहायता मांगी है। पूरी बात को समझते हैं। जो अभी फिलहाल तात्कालिक घटनाएं हैं उन सबको तो आप न्यूज़ चैनल पर देखते रहते हैं, लेकिन आज हमारा महत्वपूर्ण विषय है कि ताइवान और हांगकांग से चाइना की क्या दुश्मनी है, किस प्रकार से ये लोग चाइना के दुश्मन बने और क्या ये सब लोग भारत के साथ मिलकर के चाइना को आज ढहा सकते हैं। अपनी विस्तार और वर्चस्ववादी नीतियों के कारण से कुख्यात चीन को दुनिया ड्रैगन का नाम भी देती है। चीन अपनी नाइन डैश पॉलिसी और कम्युनिस्ट विचारधारा के कारण अपने आसपास के तमाम क्षेत्रों पर बलपूर्वक और कुटिलता से नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास सदियों से करता आया है। इसी के तहत इसने जिसको हम अक्साई चीन कहते हैं भारत से उसको छीना है और जिसको हम मानसरोवर यात्रा कहते हैं वो भी आज चाइना में है। अब हुआ क्या है, भारत को चाइना जाने के लिए, यानी कि मानसरोवर यात्रा जाने के लिए सिक्किम के दर्रों से निकलते हुए लंबी यात्रा करनी पड़ती है। इसको छोटा बनाने के लिए और दिल्ली के समीप लाने के लिए एक नया मार्ग जो नेपाल के बॉर्डर पर बनाया जा रहा था, उसको लेकर के पूरा का पूरा झगड़ा हुआ। और अब गलवान पर इसी बहसा बहसाई में, इसी झड़प में ही हमारे 20 सैनिक बलिदान हो गए हैं। कोई 40-45 की खबर चाइना से भी आ रही है, लेकिन इस पूरे मैटर के अंदर यदि हम इसको गहराई से यदि हम समझेंगे पूरा मैटर क्या है, तो इसमें हमें पता लगेगा कि किस प्रकार से चाइना के द्वारा पहले ही जो ताइवान, हांगकांग आदि जो क्षेत्र है जिनको कब्जा हुआ है, वहां पर भी लगातार विद्रोह चल रहा है। हांगकांग में अभी जो आक्रमण हुए उनसे वो लोग भी त्रस्त हैं। इस प्रकार चारों तरफ से घेर करके चाइना को दबाया जा सकता है, उस पर कंट्रोल किया जा सकता है। ताइवान न्यूज की वेबसाइट ने एक पोस्टर अभी जारी किया है जो कि सोशल मीडिया पर आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। ताइवान न्यूज पर प्रकाशित इस पोस्टर में भगवान राम ड्रैगन को मारते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा कि हम सब जानते भी हैं कि भगवान राम बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक हैं। यही नहीं, ताइवान के लोगों ने भारत से चीन के घमंड को खत्म करने की अपील भी की है, जो कि सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से ये सारे मैसेजेस वायरल भी हो रहे हैं। चीन ने ताइवान को हमेशा से ही ऐसे प्रांत के रूप में देखा है जो उससे अलग थलग हो गया है। चीन मानता है कि भविष्य में ताइवान चीन का हिस्सा बन जाएगा, जबकि ताइवान की एक बहुत बड़ी आबादी है जो अपने आप को स्वतंत्र देखना चाहती है और भारत के साथ में इनके बहुत अच्छे और गहरे संबंध भी हैं। और यही वजह रही है दोनों के बीच में तनाव की। और ये हिस्ट्री क्या है, वर्ष 1642 से लेकर के 1661 तक ताइवान नीदरलैंड की एक कॉलोनी था। उसके बाद में चीन का चिंग राजवंश वर्ष सोलह से लेकर के अठारह तक उसने ताइवान पर शासन किया, इस पूरे राजवंश ने। लेकिन साल अठारह में जापान के हाथों चीन की हार के बाद ताइवान जापान के हिस्से में चला गया था। और आप भी जानते हैं कि जापान भी भारत का मित्र है, और वो मित्र होने के कारण पीछे उसका रीजन वही है जो मैंने मनुस्मृति का श्लोक आपको बताया था सातवें अध्याय का। दूसरे विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद में अमेरिका और ब्रिटेन ने यह तय किया कि ताइवान और उसके सहयोगी चीन के बड़े राजनेताओं और जो military commander Chiang Kai Shek को सौंप दिया जाना चाहिए। चैंग की पार्टी उस टाइम पर चीन के बड़े हिस्से पर नियंत्रण करता था, लेकिन कुछ साल के बाद में चैंग काई शेक की सेनाओं को कम्युनिस्ट सेना से हार का सामना करना पड़ा था।
तब चैंग और उसके सहयोगी चीन से भाग करके ताइवान चले आए थे और कई वर्षों तक लगभग 15 लाख की आबादी वाले इस ताइवान पर उनका प्रभुत्व रहा। कई साल तक चीन और ताइवान के बीच में बेहद कड़वे संबंध रहे। बाद में 1980 के दशक में दोनों के जो रिश्ते थे वो थोड़े बहुत मधुर होने शुरू हुए। तभी जैसे ही मधुर हुए वैसे ही वन कंट्री टू सिस्टम के तहत चीन ने एक प्रस्ताव ताइवान के सामने रखा था, लेकिन उसको ठुकरा दिया गया था और चीन को बताया था कि हम एक स्वायत्त कंट्री हैं और आपके साथ हम मिल नहीं सकते हैं। अब साल 2000 में चेन शुआई बियान ताइवान के राष्ट्रपति चुने गए, जिन्होंने खुलेआम ताइवान की स्वतंत्रता का समर्थन कर दिया। यह बात चीन को नागवार गुजरी। तब से ताइवान और चीन के बीच में संबंध जो थे वो तनावपूर्ण ही रहे हैं। बीच-बीच में जरूर ताइवान ने चीन के साथ में कुछ व्यापारिक संबंध बेहतर बनाने की कोशिश की है, जैसे कि भारत और पाकिस्तान में भी होती रहती है। अब बात करते हैं हांगकांग की। हांगकांग ताइवान की तरह चीन से दूर नहीं बल्कि चीन से एकदम सटा हुआ है। और इसमें झगड़ा क्या है, चीन इसको अपने अंदर सम्मिलित करना चाहता है, लेकिन हांगकांग और वहां के छात्र और जो युवा हैं वो चाहते हैं कि हम स्वतंत्र रहें। ये प्रॉब्लम कहां से शुरू हुई? निन्यानवे साल की लीज पर जब लिया गया था। दरअसल हांगकांग अन्य चीनी शहरों से काफी अलग है। 150 साल पहले ब्रिटेन के औपनिवेशिक शासन के बाद में हांगकांग को निन्यानवे साल की लीज पर चीन को सौंप दिया गया था। हांगकांग द्वीप पर 1842 से चीन का नियंत्रण रहा, जबकि द्वितीय विश्व युद्ध में जापान का इस पर अपना नियंत्रण रहा था, जिस प्रकार से हमने पिछली स्टोरी में आपको बताया था। यह एक व्यस्त व्यापारिक बंदरगाह बन गया और 1950 में विनिर्माण का केंद्र बनने के बाद में इसकी अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा उछाल आया था। चीन में अस्थिरता, गरीबी या उत्पीड़न से भाग रहे लोग इस क्षेत्र की ओर रुख करने लगे। उन्नीस सौ चौरासी में एक सौदा हुआ। पिछली सदी के आठवें दशक की शुरुआत में जैसे जैसे निन्यानवे साल की लीज की समय सीमा पास आने लगी, ब्रिटेन और चीन ने हांगकांग के भविष्य पर बातचीत करनी शुरू कर दी। चीन की कम्युनिस्ट सरकार ने तर्क दिया कि हांगकांग को चीनी शासन को वापस कर देना चाहिए। दोनों पक्षों ने उन्नीस सौ चौरासी में एक सौदा किया कि एक देश दो प्रणाली के सिद्धांत के तहत हांगकांग को उन्नीस सौ सत्तानवे में चीन को सौंप दिया जाएगा। इसका मतलब यह था कि चीन का हिस्सा होने के बाद भी हांगकांग 50 वर्षों तक विदेशी और रक्षा मामलों को छोड़कर स्वायत्त आनंद लेता रहेगा। अब होता क्या है, उन्नीस सौ सत्तानवे में जब हांगकांग को चीन के हवाले किया गया था, तब बीजिंग ने एक देश दो व्यवस्था की अवधारणा के तहत कम से कम दो तक लोगों की स्वतंत्रता और अपने कानूनी व्यवस्था को बनाए रखने की गारंटी दी थी। लेकिन 2014 में हांगकांग में उन्यासी दिनों तक 79 डेज तक चले अम्ब्रेला मूवमेंट के बाद लोकतंत्र का समर्थन करने वालों पर चीन सरकार कार्रवाई करने लगी। विरोध प्रदर्शनों में शामिल लोगों को जेल में डाल दिया गया। एक पार्टी के ऊपर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया गया। अब हांगकांग का अपना कानून और सीमाएं हैं, साथ ही खुद की विधानसभा भी है। लेकिन हांगकांग में नेता मुख्य कार्यकारी अधिकारी को 1200 सदस्यीय चुनाव समिति चुनती है। समिति में ज्यादातर लोग जो हैं वो बीजिंग समर्थक सदस्य होते हैं। क्षेत्र के विधायी निकाय के सभी 70 सदस्य विधान परिषद सीधे-सीधे हांगकांग के मतदाताओं द्वारा नहीं चुने जाते हैं। बिना चुनाव चुनी गई सीटों पर बीजिंग यानी कि चाइना के समर्थन में सांसदों का कब्जा रहता है। अब क्या हुआ, चीनी पहचान से नफरत हो गई है इन लोगों को। हांगकांग में ज्यादातर लोग चीनी नस्ल के हैं। चीन का हिस्सा होने के बावजूद हांगकांग के अधिकांश लोग चीनी के रूप में पहचान नहीं रखना चाहते हैं, वो स्वतंत्र हांगकांग वाली फीलिंग लाना चाहते हैं। खासकर युवा वर्ग केवल 11 फीसद खुद को चीनी कहते हैं, जबकि इकहत्तर फीसद लोग कहते हैं कि वो चीनी नागरिक होने पर गर्व महसूस नहीं करते हैं। और यही कारण है कि हांगकांग हो और चाहे ताइवान हो, ये सभी के सभी आज़ाद होना चाहते हैं। या तो ये अमेरिका, इजराइल, जापान या फिर भारत की तरफ एक निगाह देखना चाहते हैं, उनकी सपोर्ट चाहते हैं। सारी लड़ाई की जो शुरुआत है वो होती है नेहरू चाचा के यहाँ से। नेहरू चाचा यदि ये ना कह करके कि जमीन बंजर है, इसको चाइना को सौंप देना चाहिए, जो कि हमारा एक पवित्र स्थल मानसरोवर जिसको यात्रा पर हिंदू लोग जाते भी हैं, यदि उसको ना सौंपा गया होता तो आज ये सारे के सारे जो लड़ाई है, झगड़े हैं, ये नहीं हो रहे होते। बिल्कुल इसमें भी हमको नेहरू चाचा को ही जिम्मेदार मानना चाहिए और हमें ये सोचना चाहिए कि जिस प्रकार से कांग्रेस के लोग आज नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को कोस रहे हैं, क्या कभी अगर वो चाचा नेहरू को इस प्रकार से आईना दिखाने का काम करते तो क्या ये झगड़ा खड़ा होता? मैं आशा करता हूं कि इन सभी प्रश्नों के उत्तर आप भी कमेंट बॉक्स में अवश्य देंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। यदि वीडियो अच्छी लगे तो इसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।